हाय हेलो नमस्ते दोस्तों, this is Rounak sir और मैं आप सबका स्वागत करता हूं आपके प्यारे प्लेटफॉर्म aalsi engineer पे। दोस्तों आज का टॉपिक है complex variables. ये टॉपिक सिर्फ दो ब्रांचेस के लिए आप देख सकते हो, ईएनटीसी और इलेक्ट्रिकल। कॉम्प्लेक्स वेरिएबल में दो सेक्शंस आते हैं, एक होता है कॉम्प्लेक्स डिफरेंशिएशन और एक होता है कॉम्प्लेक्स इंटीग्रेशन। नाम के हिसाब से कॉम्प्लेक्स इंटीग्रेशन सुनने के बाद आपको डर लग सकता है, लेकिन let me tell you something, complex integration सबसे ज्यादा आसान है बिकॉज वहां पे इंटीग्रेशन करना ही नहीं पड़ता है, लेकिन कॉम्प्लेक्स डिफरेंशिएशन में आपको डिफरेंशिएशन जरूर करना पड़ता है। इस यूनिट के लिए डिफरेंशिएशन आना बहुत जरूरी है। वैसे भी मुझे पता है जब इस टॉपिक की बात होती है तो इसका ज़्यादा डेटा मार्केट में अवेलेबल नहीं है, तो आपने ज़रूर कोर्स खरीदा होगा और आपने प्रैक्टिस भी करी होगी किस तरीके से इसके थियरी क्वेश्चंस। आपको पता है कोर्स में सारे के सारे लेटेस्ट क्वेश्चंस अपडेटेड होते हैं, तो अब तक के आए हुए सारे Pune University के पेपर्स के कोर्स जो क्वेश्चंस है वो कोर्स में अपडेटेड है। आपने अगर नहीं किया होगा तो पहले आप कॉम्प्लेक्स वेरिएबल अच्छे से कीजिएगा और उसके इमीडिएटली बाद आप इस mcq के वीडियो को देखने आ जाइएगा। MCQs के लिए कॉन्सेप्ट पता होना बहुत जरूरी है दोस्तों। चलिए शुरुआत करते हैं।
पंद्रह साल से engineering पढ़ा रहा हूं, हर एक चीज से वाकिफ हूं। क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है, कैसे पढ़ना है और क्यों पढ़ना है, सब कुछ। If you really want to learn and excel in your engineering studies, come join me at Aalsi Engineer.
सबसे पहले सम के साथ if f of z is equal to u plus iv हमें दिया है, ये कॉम्प्लेक्स वेरिएबल दिया हुआ है, is analytic, the function is clear cut. क्या बोला दोस्त, analytic, then v is equal to कुछ दिया हुआ है और हमें डाबा u by डाबा x निकालना है। सबसे पहले तो अगर आपका फंक्शन एनालिटिक है, अगर आपका फंक्शन एनालिटिक है तो उसने सीआर इक्वेशन सेटिस्फाई करना बहुत जरूरी है। किसको सेटिस्फाई करना? सीआर। आगे सब जगह पे लगने वाला देख लो। सीआर इक्वेशन का मतलब डाबा u by डाबा x is equal to डाबा v by डाबा y एंड डाबा u by डाबा y is equal to minus डाबा v by डाबा x। ये ट्रिक भी मैंने ऑलरेडी कोर्स में सिखाई है, बट अभी फिलहाल आप analytic is equal to corresponding to CR equation corresponding to ये दोनों लिख लो फटाफट। अब बताओ, हमें बोला है सिर्फ दिया है v और पूछा है डाबा u by डाबा x। आपको लग सकता है यार सर इनकी मिस्टेक हुई होगी राइटिंग में, नहीं, इन्होंने v देके हमें उल्लू बनाया। हमें पहले v को लेके क्या बनाना पड़ेगा, डाबा v by डाबा y बनाना पड़ेगा, क्योंकि जो पूछा है डाबा u by डाबा x वो v के टर्म में इक्विवेलेंट टू क्या है, डाबा u by sorry डाबा v by डाबा y को। सो डाबा v by डाबा y निकालेंगे और बोलेंगे it is equivalent to डाबा u by डाबा x और ये अपना फाइनल आंसर रहेगा। देखो दोस्तों, v as it is है, with respect to y derivative करोगे तो y की टर्म ऊपर भी है नीचे भी है। क्या आपको पता है जब y की टर्म ऊपर है और नीचे, यानी कि जिसका भी डेरिवेटिव लेना है वो टर्म ऊपर और नीचे अगर आपको मिली तो आपको क्या करना पड़ता है, there is a formula of u by v rule जिसे हम लोग कहते हैं यहाँ पे क्वोशंट रूल। तो आपको पता है नीचे v की टर्म का स्क्वायर होता है, तो यहाँ पे x square plus y square है, उसका क्या होना चाहिए था, स्क्वायर। उसके बाद वही टर्म यहाँ पे, वही टर्म आपकी यहाँ पे आती है और y का डेरिवेटिव आप निकालते हो वन, उसके बाद y एज इट इज रहता है और इस टर्म का with respect to y derivative निकलता है two y, minus sign common निकाल के इसको सबको सिंप्लीफाई किया और when simplified it we got our answer looking like option B. और ये डाबा v by डाबा y by C R equation is nothing but आपका क्या होता है, डाबा u by डाबा x, and we got our answer. Are you guys getting my point? दो मार्क के लिए तगड़ा क्वेश्चन था, u by v rule आना चाहिए था, तब जाके आप इसको सॉर्ट कर सकते थे। आई एम श्योर ये जरूर आपने लिखा हुआ है क्योंकि आगे दो तीन सम्स में हम लोग को यही लग रहा है। चलो नंबर दो, वापस f of z is equal to u plus i v लिखा हुआ is an analytic function. U की वैल्यू हमें कुछ दी है, v की भी कुछ वैल्यू हमें दी है और पूछा है कि क्या फाइंड आउट करो f ऑफ z। अब आपको भी पता है, लिख के दिया हुआ है f of z is equal to u plus i v, u की वैल्यू दी है चुपचाप लिखी, v की वैल्यू दी है चुपचाप लिखी। अब उसके बाद इन टर्म्स ऑफ z अगर मुझे f ऑफ z का आंसर निकालना है तो उसके लिए हमें लगता है मिलने थॉम्सन। क्या आपको पता है Milne Thomson method is the most asked method जो कि आपको ऑरिंग में भी मोस्टली पूछी जाती है। तो देखो मिलने थॉम्सन मेथड क्या कहती है, जहां जहां पे एफ ऑफ जेड या एफ डैश ऑफ जेड जब भी आपका बनता है, जहां जहां पे एक्स है वहां वहां पे जेड को ठोको और जहां जहां पे वाई वहां पे जीरो कर दो। पहले तो जीरो की खुशी ले लेते हैं, यहाँ पे वाई की जगह पे जीरो होने की वजह से सब जीरो हो गया, यहाँ पे वाई की जगह पे जीरो होने की वजह से सब जीरो हो गया, बचा कौन, माइनस टू। एक्स की जगह पे z रिप्लेस होगा तो minus two z square into i, यानी कि minus two z square i cap is nothing but, sorry minus two z square i होना चाहिए, सॉरी ये क्या लिख रहा हूं मैं कैप, सो ये आना चाहिए था I am sure minus two z square into i, iota रहता है ना ये, मैं कहाँ वेक्टर्स में चला गया, हाँ तो ये आपका यहाँ पे फाइनल आंसर रहेगा minus two z square i is nothing but option C. क्या आपको समझ में आया? इजी था, आसान था। मिलने थॉम्सन आपको पता है हमेशा रूल क्या कहता है, एक्स की जगह पे जेड और वाई की जगह पे जीरो। नेक्स्ट हम एफ ऑफ जेड दिया हुआ है, be analytic where u is equal to कुछ दिया हुआ है, हमें डायरेक्टली पूछा है आप हार्मोनिक कॉन्जुगेट v को निकालो, मतलब u दिया और हमें v निकालना है, तो ये मिलने थॉम्सन मेथड का डायरेक्ट सम पूछा गया है। अनफॉर्चुनेटली ये दो मार्क का सम नहीं है, आप इसका अंदाजा दो मार्क के लिए नहीं लगा सकते हो। मेरे पास एक इसका शॉर्टकट है लेकिन वो सबको एप्लीकेबल नहीं है, तो इसको प्रोसेस से ही जाते हैं। ये एब्सोल्युटली पांच मार्क का समय मेरे हिसाब से। देखो भाई कितनी मेहनत करनी पड़ती है, स्टेप्स आपको पता होंगे, नहीं तो प्लीज मिलने थॉम्सन मेथड से किस तरीके से यू देने के बाद सॉल्व किया जाता है वी के लिए मैं बताता हूँ। मिलने थॉम्सन मेथड यूज कहाँ कहाँ पे होती है, यू दिया जाता है, वी दिया जाता है, यू प्लस वी दिया जाता है और यू माइनस वी दिया जाता है। ऐसे किसी भी केस में आपको जब एफ ऑफ जेड या फिर उनके कॉन्जुगेट पूछे जाते हैं तो आपको मिलने थॉम्सन की मेथड यूज करनी है। करना क्या होता है, जो भी दिया है उसका with respect to x with respect to y differentiation low partial वाला, उसमें से x को एक्सेप्ट कर लो, y को रिजेक्ट करो, उसको CR इक्वेशन के हिसाब से चेंज करके वापस x में लेके आओ, तो आपको डैबा u बाय डैबा x और डैबा v बाय डैबा x मिलेगा। मैं बस रफली बता रहा हूँ, आई एम श्योर आपने ये थियरी में पढ़ा है, इसलिए ज्यादा समय नहीं ले रहा हूं मैं। ये दोनों को आपने लिखने के बाद आपका बनता है f dash of z which is डैबा u by डैबा x plus i डैबा v by डैबा x। वैल्यू पुट करने के बाद आपको मिलने थॉम्सन मेथड से x की जगह पे z, y की जगह पे 0 सब्स्टिट्यूट करना है। करने के बाद आपका आंसर आता है minus two z square i cap. मेरे भाई ये जब आपका आंसर आता है तो आपको u प्लस आई वी निकालने के लिए चुपचाप z की जगह पे सब्स्टिट्यूट करना है x प्लस आई वाई। जब x की जगह पे आप आई वाई सब्स्टिट्यूट करते हो तो a plus b bracket square के हिसाब से जब सिंप्लीफाई करोगे तो ये बंदा आपका u हो गया और ये बंदा आपका क्या हो गया v, यानी कि two y square minus two x square is nothing but आपका क्या हो गया मेरे भाई v हो गया। आई एम श्योर ये सम बहुत बड़ा है, अगर मैं होता तो यहाँ पे आपको ये एफ ऑफ जेड की वैल्यू दे देता, आई एम श्योर मैं दे देता, अगर ये वैल्यू मैं दे देता ना, बस इतना काम करके आप ये भी वैसे तो काम करने में समय लगता है, you would have get 2 marks for this. ये सम थोड़ा सा बड़ा सम आया, अनफॉर्चुनेटली कुछ ऑप्शन नहीं है मेरे भाई अपने पास, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट द पोल्स ऑफ, बहुत प्यारा सा सवाल है, e raise to z upon z minus one z minus three by two के poles. Poles are the location जहां पे आपका डिनोमिनेटर जीरो होता है। बताओ डिनोमिनेटर जीरो करने का process, z minus one is equal to zero यानी कि z is equal to one, z minus three by two is equal to zero यानी कि z is equal to three by two, यानी कि one and three by two nothing but option D is nothing but your final answer. Pole निकालने का सबसे बेस्ट तरीका हो गया। Next poles of one upon z square plus one. तो पहले तो आप ये बात समझ लो, जेड स्क्वायर प्लस वन को ऐसे भी तो लिखा जाता है जेड स्क्वायर माइनस आई का स्क्वायर, इसको तो a square minus b square के हिसाब से z माइनस आई और z प्लस आई लिखा जाता है। इससे आपको पोल्स बताना आसान हो जाता है, इसीलिए जेड स्क्वायर प्लस वन को z plus i z minus i में मैंने तोड़ दिया। आप z is equal to minus i and z is equal to i is nothing but आपकी पोल की लोकेशन हो चुकी है। इजंट इट आसान? यस, ये बहुत आसान था। नेक्स्ट, <clears throat> हाँ नेक्स्ट जाते हैं भाई अपन। नेक्स्ट सवाल जो पूछा हुआ है वो पूछा हुआ है if f of z is analytic on and within closed contour then by Cauchy's integral theorem curve integral f of z is equal to. मैं आपको बताता हूँ, कोई भी कॉचीज इंटीग्रल थ्योरम को आपको अगर निकालना है तो आपको पोल की जरूरत होती है। किसकी जरूरत होती है? पोल। पोल कब आता है? जब यहाँ पे कोई डिवीजन वाला थ्योरम, डिवीजन वाली चीज हो। आप देख लेना, यहाँ पे पोल बनता है ए पे, हाँ यहाँ पे डबल पोल बनता है, तो यहाँ पे फॉर्मूले नॉन जीरो आते हैं। देखो अगर नीचे कोई सिंगल पोल बन रहा है तो फॉर्मूला क्या आ रहा है? Two pi I f of a. नीचे डबल पोल बन रहा है तो two pi I one factorial f dash of a. नीचे ट्रिपल पोल होता तो two pi I two factorial f double dash of a. ऐसे बनते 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 आगे बढ़ता। लेकिन अगर नीचे यहाँ पे कोई नहीं है तो आपका आंसर क्या होना चाहिए? According to Cauchy's integral theorem your answer should be zero. भाई किसके लिए जी रहे हो अगर पोल आपके घर के रीजन में नहीं आ रहा है तो, सही है ना? तो आपका आंसर यहाँ पे आ रहा है zero, option C. Next is The value of integral दिया हुआ है, क्या यहाँ पे पोल बन रहा है? हाँ। अब बताइए c दिया है, c is nothing but a region, और आपको पता है जब मॉड z की बारी आती है तो इसका मतलब होता है सर्कल। ये देखो, ये थोड़ी सी छोटी सी थीम क्विकली बताता हूँ। Mod z minus c is equal to r, c is a centre की लोकेशन और r is nothing but radius. अब इसको इसके साथ कंपेयर करने के बाद c की वैल्यू जीरो, यानी कि सेंटर इज जीरो, और आपको पता चला होगा रेडियस इज वन, यानी कि ये जो यहाँ पे कट हो रहा है ये वन, इसका मतलब है आपको यहाँ पे एक सर्कल मिल गया। आप मुझे बताओ पोल कहाँ पे आ रहा है? Z is equal to two पे आ रहा है, तो z is equal to two कहाँ पे लाई कर रहा है? बाहर लाई कर रहा है। तो मुझे बताओ क्या ये आपके रीजन के अंदर आ रहा है? नहीं, नहीं आ रहा है, तो इसका आंसर डायरेक्टली जीरो आ जाएगा। सो आप देख सकते हो your answer clearly is zero if the pole lies outside of the given region. Understood. अब सर कुछ और सम्स देख लो। रेसिड्यू थ्योरम, भाई आपको पता है कॉचीज के दो थ्योरम है, एक इंटीग्रल थ्योरम है, कॉचीज का ही रेसिड्यू थ्योरम है। रेसिड्यू थ्योरम में यहाँ पे integration of f of z d z में आपको पोल के लिए कैलकुलेशन ही करना पड़ता है कंसिडरिंग पोल इनसाइड ही है। तो अब बताओ अगर कोई भी इंटीग्रेशन आपको करना है तो इसका एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला है f of z d z का, that is two pi I into residue one plus residue two. जितने सारे रेसिड्यूज रहेंगे वो आपको यहाँ पे लिखने पड़ेंगे। This is a standard formula for residue theorem. अब बोलोगे सर रेसिड्यू थ्योरम को यूज करके सम्स को कैसे सॉल्व किया जाता है, बताइए। अब मुझे बताओ, सिंपल पोल फॉर्म हो रहा है, रेसिड्यू आर निकालना है, z is equal to z naught, तो फॉर्मूला क्या होगा मैं बताता हूँ आपको करना क्या होता है। हमेशा जब आपको किसी भी पोल के लिए कैलकुलेशन निकालना है तो उस पोल का वर्जन लिख दो, यानी कि z माइनस जेड नॉट वाला वर्जन लिख दो और आपका जैसा है वैसे वो फंक्शन लिख दो, पोल का वर्जन जैसा है वैसा फंक्शन, और ये सब कुछ आप z is equal to कहाँ पे सब्स्टिट्यूट करने वाले हो, z naught पे पुट करने वाले हो। तो ये और ये इधर का कट जाता है आइडियली, आगे सब में दिखाऊंगा और फिर जाके आपको आंसर मिलेंगे। तो ये लिमिट से बच्चे कंफ्यूज होते हैं, सर लिमिट तो आपने सिखाया नहीं या फिर होता नहीं है, देखा नहीं है, तो बताता हूँ at z is equal to z naught को इनडायरेक्टली उन्होंने लिमिट के हिसाब से लिखने की कोशिश करी है। आपको नेक्स्ट सम में दिखाई देता हूं ना यार। Residue at f of z is equal to कुछ दिया है, तो पहले तो f of z is equal to z plus one upon z square plus one, कुछ याद आया? Z square plus one अभी अभी किया है, ब्रोक करोगे इसको, अब ब्रोकन डाउन करा इसको तो ये मिला मुझे यहाँ पे z plus i into z minus i, देख रहे हो? तो z plus i z minus i at pole z is equal to i हमें आंसर निकालना है। तो मुझे बताओ z is equal to i कब बनता है? जब आप इसको जीरो करते हो, तो इसको छुपाना है, छुपाने का इंडायरेक्ट मतलब है यहाँ पे ये जो z is equal to i है उसको z माइनस आई की तरफ से लिखना पड़ता है ताकि ये z माइनस आई और ये जो z माइनस आई वो कट जाए। Are you guys getting my point? यहाँ पे छुपाने वाले कॉन्सेप्ट थियोरेटिकली वर्क नहीं होती है। सो आपको z is equal to i डालने के बाद यहाँ पे इन्फिनिटी आंसर मिलेगा ना, तो इसको छुपाने के लिए इसको मल्टीप्लाई करना पड़ता है उसी एलिमेंट से ताकि वो कट हो जाए। यही चीज मैंने यहाँ पे भी आपको बताने की कोशिश करी थी और आपका पूरा फंक्शन कट होने के बाद आपको at z is equal to i यही चीज लिमिट में लिखी जाती है z is equal to i के हिसाब से। अब i plus one, i plus i, i plus one, i plus i is equal to कितना आएगा? Two i. And that's all, we are done with the sum. Hopefully जितना मैंने आपसे कराया है आपको समझ में आ चुका है। इसी तरीके के सम एग्जाम में आएंगे। कॉन्सेप्ट बट तगड़ी रखो, आप सबको ऑल द वेरी बेस्ट, अच्छे से पेपर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक के लिए thank you, thank you so much.